अगर आपका gas geyser का बर्नर पीली फ्लेम फेंक रहा है, बार बार आपके चैम्बर में डस्ट इकट्ठी हो जाती है ब्लैक वाली, तो इसे कैसे ठीक करना है, इसके लिए आपको इस पूरे बर्नर सेट को खोलना होगा। बर्नर सेट को आराम से खोल लीजिए। उसके बाद इसके ऊपर लगी हुई धूल को साफ़ कर दीजिए किसी ब्रश की सहायता से। उसके बाद आप अपने जेटों वाले इस कंपोनेंट को खोल लीजिए। इसमें छः जेट लगे होते हैं, तीन इस साइड होते हैं और तीन उस साइड होते हैं। इसे भी आप ऊपर से साफ़ कर लीजिए और उसके बाद आप इसे किसी बारीक तार से या फिर स्टोव पिन से अच्छी तरह से साफ़ कर लीजिए। इसे खोलिए मत, पहले ऐसे ही साफ़ कीजिए। उसके बाद इस बर्नर में जो होल हैं, जो छः की संख्या में होते हैं, तीन एक साइड तीन एक साइड, उसे आप किसी मोटे गेज की कॉपर वायर को आगे से छील कर उसका एक गुच्छा बनाकर इसे साफ़ कर दीजिए। उसके बाद आप केरोसिन ऑयल लीजिए या फिर डीजल लीजिए या फिर पेट्रोल लीजिए और इसके सभी छः होलों में डाल दीजिए। उसके बाद फिर आप ऊपर जो ये सभी आप टी होल्स देख रहे हैं, इन सभी टी होल्स में ये जो फ्यूल है ये डालिए और इसे अच्छी तरह से थोड़ी देर रख दीजिए। उसके बाद इसे या तो गैस पर गर्म कर लीजिए अगर आप वहाँ करना नहीं चाहते, या फिर आप इसको ऐसे ही अपने gas geyser में लगा दीजिएगा। इससे एक बार तो पीली फ्लेम ज़्यादा मात्रा में आएगी, उससे पहले आपका कवर लगा नहीं होना चाहिए। और जैसे ही ये इसमें डला हुआ केरोसिन या जो फ्यूल है ये जल जाएगा तो उसके बाद आपके इस gas geyser की जो फ्लेम है वो बिल्कुल नीली हो जाएगी। दोस्तों, एक यही वो समाधान होता है जिससे आप अपने gas geyser को अच्छी तरह से साफ़ और क्लीन बना सकते हैं, जिससे आपकी गैस भी कम लगेगी और आपका जो gas geyser है वो काला धुआं भी नहीं फेंकेगा। और अभी आप देख सकते हैं कि फ्लेम बिल्कुल नीली हो चुकी है। वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कीजिएगा। धन्यवाद।